Going to back to Jaipur studio हमारे वरिष्ठ सहयोगी शशि कनेक्टर शशि जिस चीज से मैंने आपको इंटरप्ट किया था मैं चाहूँगा उसी को आप आगे बढ़ाएँ और जीडीपी के करेंगे थोड़ी सी बात, क्योंकि समझाइए जरा दर्शकों को कि घोषणाएँ और मौजूदा हकीकत है क्या दरअसल।
आशीष, घोषणाओं और हकीकत पर हम बात करेंगे, लेकिन ग्रीन जीडीपी की हम बात कर रहे थे। हमारे साथ में मनीष जी हैं जो सोलर सेक्टर से जुड़े हुए हैं, उनसे बात करते हैं।
हम्म हम्म।
मनीष जी, सोलर सेक्टर कितना अहम है खासतौर से ग्रीन जीडीपी के सेक्टर में, और जो काम आप लोग कर रहे हैं, सोलर इंडस्ट्री कर रही है, वो चल रहा है देश में?
देखिए, आज जो आपकी देश को आगे बढ़ाने की जो कुछ मूलभूत आवश्यकताएं हैं उनमें ऊर्जा सबसे बड़ी आवश्यकताओं में से एक है। जो देश अपनी एनर्जी जनरेशन या फिर एनर्जी इंडिपेंडेंस में सबसे आगे होगा वो देश दुनिया का सिरमौर होगा। आप चाहे किसी भी बड़े कंट्री की बात करें जो डेवलप कंट्री है, चाहे यूएस है, चाहे जर्मनी है, या फिर दुनिया की जो टॉप फाइव इकोनॉमीज हैं, वो सारी की सारी इकोनॉमीज आज ऊर्जा इंडिपेंडेंस में अपने आप में स्थान रखती हैं, तो आज वो दुनिया की सिरमौर है। आज इसी तरीके से हम देखें तो अपने इंडिया के अंदर अभी भी हम पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन के मामले में डेफिसिट में हैं। तो हमारे को डेफिनेटली ऊर्जा के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा काम करने की आवश्यकता है। और हमारे विजनरी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जो इस समय विजन दिया है देश को ग्रीन एनर्जी का, इसमें नॉट ओनली सोलर, सोलर के साथ साथ विंड, बायोमास और हाइड्रो अलग अलग जो योजनाएँ हैं या जो जितनी भी टेक्निक
एनवायरमेंट फ्रेंडली जिनको कह सकते हैं, कोल के अलावा जो
कोल के अलावा कोल के अलावा जितनी भी हैं उनके साथ उन्होंने 500 गीगावाट का सन 2030 तक का लक्ष्य रखा है। और उस 500 गीगावाट में से सोलर नंबर वन में है। सोलर का लगभग दो सौ बानवे गीगावाट का लक्ष्य है जिसको कि 2030 तक हमें प्राप्त करना है। और उसी के तहत अगर मैं इसको एज ए बिजनेस की बात करूँ तो मैं अगर बिजनेस manufacturing की बात करता हूँ तो आने वाले कुछ आगामी सालों में सोलर manufacturing के अंदर देश के अंदर लगभग एक लाख करोड़ के आसपास का इन्वेस्टमेंट होगा और जो कि हजारों के लाखों की संख्या में नई नौकरियाँ और नए इकोसिस्टम को जनरेट करेगा, जिसमें कि सोलर पैनल बनाने वाले होंगे, उनके साथ लगभग पंद्रह तरह की डिफरेंट टाइप की एंसिलरी यूनिट्स होती हैं जो कि सोलर पैनल के साथ उनके रॉ मटेरियल बनाती है, वो अपने देश में डेवलप होगा। अगर मैं बैकवर्ड इंटीग्रेशन की बात करूं तो सोलर सेल manufacturing है, उसके पीछे सोलर वेफर manufacturing है और उसके पीछे पॉलीसिलिकॉन manufacturing है। तो एक कंप्लीट साइकिल चेन है पॉलीसिलिकॉन से लेकर सोलर पैनल तक की, और चेन अपने देश के अंदर manufacturing स्टार्ट होती है, जो कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने ऑलरेडी अनाउंस किया है कि सन 2030 तक हम अपने देश की रिक्वायरमेंट का 45 परसेंट और 2045 तक अपने पूरे देश की रिक्वायरमेंट का 75 परसेंट greenenergy से हम लोग प्राप्त करेंगे, जो कि फॉसिल फ्यूल क्लियर और greenenergy होगी। और इसके अलावा जो सबसे बड़ा जो काम होने वाला है वो आप लोगों ने, बहुत से लोगों ने सुना होगा, हाइड्रोजन के लिए जो अल्टीमेट फ्यूल ऑफ एनर्जी है वो हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन के साथ सरकार ने ग्रीन को जोड़ा है, मीन्स ग्रीन हाइड्रोजन।
तो आगामी टाइम में जिस तरह से पॉलिसी सरकार और एमएनआरई सेंट्रल गवर्नमेंट बना रही है, अगर स्टेट्स उसके साथ अपनी कदम ताल मिलाते हैं तो ग्रीन हाइड्रोजन जो अल्टीमेट एनर्जी है वो देश को एक नए ऊंचाइयों पे लेके जाएगी। और हम जो रेगुलर कोल और जो फॉसिल से यूज होने वाली जो ऊर्जा है उनसे अगर अपने आप को कम से कम इस्तेमाल में कर पाएँ तो जो आए दिन कोयले की समस्या है, पावर प्लांट की बंद होने की समस्या है, या हमें बिजली दस दस बारह बारह रुपए यूनिट में खरीदती खरीदनी पड़ती है, उन समस्याओं से हम बहुत।
जी, लेकिन आपकी इस बात से इतने सारे सवाल एक साथ आ गए। बाबूलाल जी भी कह रहे थे एमएसएमई सबसे बड़ा एम्प्लॉयमेंट जनरेटर है, लेकिन हाइड्रोजन फ्यूल की बात आप कर रहे हैं तो उसमें तो बड़े-बड़े प्लेयर जामनगर में बड़ी इंडस्ट्री लगाने की बात कर रहे हैं, तो एमएसएमई उसकी टक्कर कहाँ टिक पाएगा? अगर हम जो एनर्जी कंजम्पशन में पीछे हैं तो क्या ये जो 100 यूनिट जैसी फ्री योजनाएं उसमें कंट्रीब्यूशन दे रही है या बाधक बन रही है?
देखिए, इसमें दोनों चीजें हैं। जैसे आपने कहा कि एमएसएमई, आज अगर कोई एक बड़ी इंडस्ट्री लगती है तो बड़ी इंडस्ट्री को सप्लाईज देने के लिए एमएसएमई उसकी रीढ़ की हड्डी है। आज चाहे आप किसी भी बड़े ग्रुप की बात करें, आज अगर देखेंगे तो उन ग्रुप्स में आपको एक बड़ी कंपनी दिखती होगी, लेकिन उनके पीछे आज सौ कंपनी एमएसएमई की है जो उनके साथ मिलजुल के काम करते हैं। मैं छोटा सा उदाहरण दूंगा, अगर कुछ साल पीछे 20-25 साल पहले आप चले जाए तो गुड़गांव और मानेसर में एक फैक्ट्री आई थी सिर्फ मारुति की, मारुति की बड़ी यूनिट थी, लेकिन आज उससे जुड़ी हुई हजारों एमएसएमई है जो कि उसके लिए छोटे-छोटे पार्ट और उन पार्ट बनाने के लिए छोटे-छोटे पार्ट बनाती है, वो सारी की सारी एमएसएमई उसी एरिया में डेवलप हुई है। ये सेक्टर भी इसी तरीके से डेवलप होगा। सोलर पैनल बनाने की फैक्ट्री नो डाउट बड़ी होती है, लेकिन उसके लिए जो सप्लाई करने वाले रॉ मटेरियल हैं उनकी फैक्ट्रियां छोटी-छोटी फैक्ट्रियां होती हैं जो कि 10 लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट से लेकर 2 करोड़ रुपए तक के इन्वेस्टमेंट तक की अपनी फैक्ट्री को लगा सकते हैं और सोलर में यूज होने वाले रॉ मटेरियल को बना सकते हैं और वो फैक्ट्रीज में या फिर पावर इंस्टॉलेशन में वो सप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत बड़ा इकोसिस्टम है जो कि डेवलप होने की तैयारी में है।
मनीष जी, आपसे ही जुड़ा हुआ परोक्ष रूप से सवाल है जो शैलेंद्र जी से मैं लेना चाहूंगा। शैलेंद्र जी, हम बात कर रहे थे शेयर मार्केट की, स्टॉक मार्केट को देख करके कई बार तय किया जाता है कि अच्छा है।